हेलो दोस्तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एक दम तीकी चटपटी मसालेदार सुखे आलू मटर की सबजी ये बहुत जल्दी बन करते आरो जाती है तो देर किस बात की सुरू करते हैं हमें चाहिए तीन कटे हुए आलू एक कटोरी मटर कदुकस की हुई अद्रक हरा धनिया अब हम कडाई चड़ा लेते हैं और इसमें डालेंगे दो चमच तेल मैंने सरसो का तेल डाला है आप चाहे तो कोई भी तेल डाल सकते हैं तेल गरम होने देंगे तेल गरम हो गया है यह बिल्कुल ओप्शनल में है मेरे पास थे तो मैंने डाल दिये हम इने चटक जाने देंगे अब इसमें हम डालेंगे अलू और अलू को अच्छे से मिला लेंगे और इसे थोड़ा सा रोष्ट कर लेंगे यह मैंने ओइल में इनको अच्छे से मिला लिया है अब इसमें हम एक कटोरी मटर डालेंगे थोड़ी सी जो अद्रक कद्दू कस की थी वो डालेंगे थोड़ा सा डालेंगे हरा दनिया थोड़ा सा हरा दनिया मैंने बाद में सर्व करने के लिए रख लिया है अब इसको अच्छे से चलाएंगे अच्छे से इनको मिला लेंगे फिर हम इसमें डालेंगे मसाले अब हम इसमें डालेंगे मसाले आदा चमच लाल मिर्च डालेंगे आदा चमच डालेंगे मैं इसमें हल्दी पाउडर आदा चमच डालेंगे नमक आप अपने सुआद के नूसार कम ज्यादा भी कर सकते हैं थोड़ा सा डालेंगे काला नमक क्योंकि इसे सबजी का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है इसमें थोड़ा ही डाले क्योंकि हम पहले डाल चुके हैं और अब इसमें हम डालेंगे आदा चमर्च सुखा दनिया और इसको अच्छे से मिला लेंगे अमचूर पाउडर और मैगी मसाला हम बाद में आड़ करेंगे वह थोड़ी सी बन जाने के बाद इसको अच्छे से मिला लेंगे ताकि मसाला अच्छे से मिल जाए हमने कच्चे आलू लिये थे तो इने गलने में थोड़ा सा वक्त लगेगा इसलिए हम 10-15 मिनट लो फ्लेम पे इसे ढख कर पकाएंगे हमें 10 मिनट हो चुके हैं अब हम सबजी को देखेंगे आलू थोड़े थोड़े गल चुके हैं तो अब हम इसमें कुछ मसाले और डालेंगे आदा चमट डालेंगे गरम मसाला आदा चमट डालेंगे इसमें मैगी मसाला आदा चमट डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर जिससे सबजी का टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है और इसे अच्छे से चला देंगे सब्जी का कलर भी बदल जाता है इससे इसे चला कर पांच मिनट और ढखकर फिर से पकाएंगे अब हमारी सब्जी बन कर तयार है सर्व करने के लिए आप ये हमारी सब्जी एक और बना कर जरूर ट्राइ करें इसे हम थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल का सर्व करेंगे अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाना ना भूलें धन्यवाद